एक गांव था। गांव में अमित नाम का लड़का रहता था। अमित घूमने निकल गया। बीच में उसको चलती बस दिखाई देती है। अमित बस चढ़ने के लिए दौड़ा, तभी बस में नहीं पकड़ पाया। फिर अमित धीरे धीरे चलने लगा। बीच में अमित को चुड़ैल गैंग घेर लिया। अमित कोई मामूली लड़का नहीं था। अमित एक पंडित था। अमित को पूरा जान था कि चुड़ैल पर कैसे काबू पाना है, जानता था। अमित ने मंत्र बोलने चालू किया तो चुड़ैल गैंग चिल्लाने लगी और रोने लगी। अमित को चुड़ैल बोला, हमें जाने दो, हमें जाने दो, हमें जाने दो, हमें जाने दो, हम कभी किसी को परेशान नहीं करेंगे। बोला, बिना मतलब किसी को डरा मत करो। अमित को दया आने लगी। चुड़ैल गेज जाने दिया। चुड़ैल खुश होकर चलने लगी, चली और बोली, बिना मतलब के किसी को परेशान नहीं करना चाहिए, हमें हमेशा खुश रहना चाहिए। चुड़ैल नाचती, गाना गाती, धीरे धीरे चलने लगी। अपनी गेज और चुड़ैल अपने जंगल की तरफ चलने लगी और एकदम से शांत होने लगी और अमित को बोलने लगी, आज के बाद किसी को कुछ नहीं करूंगी, ना किसी को परेशान करूंगी। नहीं। चुड़ैल बोली, मैं पहले एक गांव में अपने परिवार के साथ रहती थी और मेरे बच्चों और मुझे पर गाड़ी चढ़ाकर हमारे परिवार को मार दिया और हमें ना दूसरा जीवन मिला, ना हम मर सके।